नेक्स्ट आपका क्वेश्चन जो है वो क्वेश्चन नंबर जो है सिक्स है थ्री पॉइंट थ्री का। Write a digit in the blank space of the following number so that the number form is divisible by eleven. जैसे पीछे किया था आपने थ्री से, वैसे ही इलेवन से करना है। अब इलेवन का डिविजिबिलिटी आपका टेस्ट क्या कहता है कि sum of digit at odd place, ये नाइन, ठीक है, आपका ये क्या है नाइन ऑड प्लेस है, थ्री ऑड प्लेस है। अब ये आपने छोड़ दिया, ये क्या है ऑड प्लेस, ठीक है। सबसे पहले आपने यही याद रखना है, अगर जिन बच्चों को नहीं समझ आ रहा है तो जो पीछे से वंस वाला उसको नंबर वन कर देना है। वन आ गया, ये टू नंबर है, ये थ्री नंबर है, ये फोर प्लेस में है, फाइव में है, सिक्स में है, ठीक है। तो ये आपका ऑड आता है, ऑड एक नंबर छोड़कर फिर आपका ऑड आएगा, एक नंबर छोड़कर आपका क्या आ जाएगा, फिर आपका ऑड आएगा, ठीक है। तो सम ऑफ डिजिट आपने ऑड प्लेस में कर लिया, इन तीनों को आपने क्या किया प्लस करके आपका फोर्टीन आ गया, और ऐसे ही आपने इवन प्लेस में प्लस कर दिया। अब इवन प्लेस में यहाँ पर एक स्पेस खाली है, ठीक है, eight plus space blank space plus nine, तो यहाँ पर कितना आ गया सेवनटीन, और ये ब्लैंक स्पेस वैसे ही मैंने रहने दिया है, ठीक है। अब डिफरेंस क्या जाता है दोनों का डिफरेंस, ये जो ब्लैंक स्पेस है इसमें मैंने लिख दिया है रिक्वायर्ड डिजिट, यानी कि जो हमने यहाँ पर डिजिट फिल करनी है। अब देखें जरा आप सेवनटीन को फोर्टीन से माइनस करेंगे तो आपके पास क्या आता है थ्री, ठीक है। अब थ्री में आप क्या प्लस करेंगे कि आपका इलेवन से डिविजिबल हो जाए, ठीक है। तो थ्री में अगर आप थ्री की काउंटिंग इलेवन तक करें आप, तो आपके पास एट नंबर आएगा। अगर हम यहां पर एट नंबर फिल करेंगे तो ये आपका इलेवन से क्या हो जाएगा, डिविजिबल हो जाएगा, क्योंकि थ्री प्लस एट कितना आ जाएगा इलेवन, और यहां पर ब्लैंक स्पेस है, तो hence the required smallest number क्या आ गया, डिजिट क्या आ गई, एट आ गई।